Hey guys what's up, welcome back to another fresh video of Gadget Junction. यदि आप Android TV यूज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काम का हो सकता है। आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप आपके Android TV पे ब्राउज़र को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं क्या इसका पर्पज़ है और हमें क्यों Android TV पे ब्राउज़र को इंस्टॉल करना चाहिए। सबसे पहले Android TV अभी स्टिल डेवलपमेंट फेज में है, जिस वजह से आपको मोस्ट पॉपुलर ऐप्स तो Android TV में देखने के लिए मिल जाती है, बट स्टिल काफ़ी सारी ऐप्स इसमें मिसिंग आउट फील होती है। तो ऐसे में आप Web browser को इंस्टॉल करके आपके Android TV पे डायरेक्टली इन ऐप्स का वेब बेस्ड वर्जन यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप व्हाट्सएप वेब, टेलीग्राम वेब जैसी ऐप्स को डायरेक्टली आपके Android TV से एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कैसे आप आपके टीवी पे Web browser को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। So without wasting much time let's get started.
सबसे सिंपलेस्ट वे में ब्राउज़र को Android TV पर एक्सेस करने के लिए हम प्ले स्टोर से पफिन ब्राउज़र को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। इस ब्राउज़र में आपको Web browser के इसेंशियल फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। अब इसे इंस्टॉल करने के लिए हम Android TV प्ले स्टोर पर जाकर पफिन ब्राउज़र को सर्च करेंगे। इसके बाद आप इंस्टॉल बटन सेलेक्ट करके ब्राउज़र को आपके टीवी पर इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन प्रोसेस कुछ टाइम लेगी depending upon your net speed. Installation complete होने के बाद हम ब्राउज़र को होम स्क्रीन पर ऐड कर लेंगे, जिससे हम इसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं होम स्क्रीन से। बेस्ट थिंग पफिन ब्राउज़र में आपको देखने के लिए मिलती है TV Remote कंपैटिबिलिटी, जिससे आप इजीली कोई भी वेबसाइट को TV Remote से नेविगेट करके यूज़ कर सकते हैं। A big thumbs up for that. Puffin browser में आपको इजीली वेबसाइट एक्सेस करने के लिए तो मिल जाती है, बट यदि आप फाइल्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो पफिन ब्राउज़र का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि ये डाउनलोडिंग सपोर्ट नहीं करता है। अब अब फाइल्स को डाउनलोड करने के लिए हम chrome browser का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप इजीली आपके Android TV पे फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे आप chrome browser को आपके टीवी पे इंस्टॉल करेंगे। अब chrome browser को Android TV पे इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हम स्मार्टफोन पर एप्टॉयड टीवी को सर्च करेंगे। इसके बाद हम वेब वर्जन सेलेक्ट करके एप्टॉयड टीवी को डाउनलोड करेंगे। एप्टॉयड टीवी एक अल्टरनेटिव प्ले स्टोर है जिसमें आपको काफ़ी सारी ऐप्स देखने के लिए मिल जाती है। जो ऐप्स आपको Android TV पे डायरेक्टली अवेलेबल नहीं रहती, उसे आप एप्टॉयड टीवी से इंस्टॉल करके आपके Android TV पर यूज़ कर सकते हैं। अब एप्टॉयड टीवी को फ़ोन में डाउनलोड करने के बाद हम send files to TV app का यूज़ करेंगे। इस ऐप के थ्रू आप किसी भी फाइल को ईजिली आपके टीवी पर शेयर कर सकते हैं। यदि आप इस ऐप से फैमिलियर नहीं हैं तो आप सेंड फाइल्स टीवी को Android TV और स्मार्टफोन के प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। स्टिल यदि आपको कोई इश्यू फेस करना पड़ता है तो आप इसका कंप्लीट ट्यूटोरियल देख सकते हैं कार्ड पर क्लिक करके। सो, अब एप्टॉयड टीवी एपीके फाइल को टीवी पर सेंड करने के बाद हम इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। फाइल को ब्राउज करने के लिए मैंने एफएक्स फाइल एक्सप्लोरर का यूज़ करा है। एफएक्स फाइल एक्सप्लोरर में हम डाउनलोड फोल्डर सेलेक्ट करके एपीके को ओपन करेंगे।
इसके बाद हम इंस्टॉल बटन प्रेस करेंगे। अब एप्टॉयड टीवी इंस्टॉल होने के बाद हम google chrome ऐप को एप्टॉयड टीवी पर सर्च करेंगे। इसके बाद हम google chrome सेलेक्ट करके इंस्टॉल बटन सेलेक्ट करेंगे। google chrome इंस्टॉलेशन होने के बाद हम google chrome को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। साइड लोड ऐप्स के साथ इशू ये रहता है कि आप ऐप्स को डायरेक्टली आपके होम स्क्रीन से एक्सेस नहीं कर सकते। अब ईजीएस्ट वे में क्रोम ऐप को होम स्क्रीन से एक्सेस करने के लिए हम प्ले स्टोर पर से साइड लोड ऐप को इंस्टॉल करेंगे। साइड लोड ऐप के थ्रू आप Android TV के होम स्क्रीन से क्रोम ऐप को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। chrome browser पे आपको रिमोट सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता, जिस वजह से आपको एक्सटर्नल माउस कनेक्ट करना पड़ता है कम्प्लीटली ब्राउज़र का एक्सपीरियंस लेने के लिए। अब थर्ड ब्राउज़र जो आप आपके Android TV पर इंस्टॉल कर सकते हैं वो है फायरफॉक्स। फायरफॉक्स में आपको कुछ मेजर एडवांटेजेस देखने को मिल जाते हैं compare to Chrome browser. Firefox browser में आपको रिमोट कंपेटिबिलिटी देखने के लिए मिल जाती है, जिससे आप आपके टीवी रिमोट को माउस की तरह यूज़ कर सकते हैं। साथ ही फायरफॉक्स ब्राउज़र होम स्क्रीन पर डायरेक्टली ऐड भी हो जाता है। अब फायरफॉक्स ब्राउज़र को इंस्टॉल करना काफ़ी सिंपल है। इसके लिए हम एप्टॉयड टीवी पर फायरफॉक्स ऐप को सर्च करेंगे और इंस्टॉल बटन प्रेस करेंगे एंड दैट्स इट. अब आपके टीवी पर फायरफॉक्स ब्राउज़र होम स्क्रीन पर ऐड हो चुका है। इसके बाद हम डायरेक्टली फायरफॉक्स ब्राउज़र को यूज़ कर सकते हैं।
So pretty much that's it guys for this video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। स्टिल यदि आपको कोई कंफ्यूजन या डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और इस टाइप के और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in next one.